Good morning class, today we will understand math revision work word problem की questions को solve करेंगे आज हम First है, a hospital use 15 liter, 40, 400 ml of liquid cleaner every month ठीक है, एक hospital जो 15 liter और 400 ml liquid cleaner जो है एक मन्त में use कर लेता है Find the quantity of liquid cleaner in milliliter तो जो आपको ये liter में दिया है, 15 liter, 400 ml इसको आपको टोटल को milliliter में convert करना है, ठीक है तो लिखेंगे सबसे पहले answer Liquid cleaner used by hospital कितना use करता है 15 liter, 400 ml अब जैसे कि हमें पता है, एक liter में 1000 ml होते हैं, ठीक है फिर इसको liter में कैसे change करेंगे Liquid cleaner in milliliter जो लीटर में दिया हुआ है, उसको आपको 1000 से multiply कर देंगे जैसे 15 liter दिया है, तो 15 multiply 1000 प्लस 400 ml क्योंकि ये तो अल्रेड़ी मिलीटर में दिया है, तो इसको प्लस कर देंगे तो कितना हो गया? 15,000 प्लस 400 ml तो हमारा कितना आ गया? 15,400 ml टोटल निकल के आया, लिक्विड क्लीनर जो एवरी मन्थ होस्पिटल यूज करता है, ठीक है? सब्सक्राइब देखेंगे, आप पेंटर बॉट सेवन लीटर कैन आफ पेंट टू पेंट वाल्स आफ आफ हाउस, ही यूज़ड फोर लीटर फॉम इट ठीक है? एक पेंटर ने सेवन लीटर लिया, पेंट जो वाल को पेंट करने के लिए, ठीक है? अपने हाउस की वाल को पेंट करने के लिए, उसेवन लीटर लिया, उसमें उसने फोर लीटर यूज कर लिया, ठीक है? How much paint is still left in the can अब बतान है कि उसकी can में कितना जो है वो left बच गया है ठीक है कितना left है paint जो उसकी can में बच गया है तो क्या करेंगे paint bought by painter कितना 7 liter paint used by painter कितना use किया 4 liter ठीक है अब क्या करेंगे जितना बचा है कैसे निकालेंगे जो painter bought किया उसमें से जीतना use किया उसे minus कर देंगे तो लिखेंगे paint left in can कितना left हुआ 7 liter minus 4 liter 7 liter में से 4 liter को minus किया तो कितना गया 3 liter तो कितना 3 liter जो है paint उसकी can में बच गया painter की can में ओके students आपको यह understand करने है और इनकी practice भी करने है अच्छे से Thank you